LIGHT REFLECTION AND REFRACTION के 2023 के PYQ के साथ फिर से मैं आपके सामने हूं। Hello everyone, welcome to Challenger Classes, my name is Udit Gupta. ये क्वेश्चन आपका बेसिकली तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, दो दो पार्ट्स हैं, चाहे तो आपको ये वाला करना है चाहे ये वाला पार्ट आपको करना है, हम दोनों डिस्कस करेंगे, यानी हम दो क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पहला जो पार्ट है उसमें क्या बोल रहा है, student focus the image of an object of height 3 centimeter on a white screen using a concave mirror of focal length 12, 12 centimeter। जो बोला है उसको डायग्राम के थ्रू समझते हैं। बोला एक कंकेव मिरर है हमारा, चलिए जब बोला है तो ले लेते हैं कंकेव मिरर। एक हमारा कंकेव मिरर है, हमने ले लिया कंकेव मिरर, ठीक है। और हमने क्या किया, हमने ये पोल हो गया, ये फोकस हो गया और ये हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब बोल क्या रहा है कि हमने एक स्टूडेंट है जिसने फोकस किया है, focus the image of an object of height 3 centimetre on the white screen. एक ऑब्जेक्ट है जिसकी हाइट 3 सेंटीमीटर है, उसकी इमेज को फोकस किया व्हाइट स्क्रीन पर। किस मिरर के थ्रू करा ये? कॉन्केव मिरर के थ्रू करा है, जिसका focal length है 12 सेंटीमीटर। मतलब एक बच्चा है, एक स्टूडेंट है, उसने क्या किया, एक कंकेव मिरर लिया है और कंकेव मिरर से का जिसका focal length 12 सेंटीमीटर है उसके सामने एक 3 सेंटीमीटर हाइट का एक ऑब्जेक्ट रखा और उससे जो इमेज बनी उसको एक व्हाइट स्क्रीन पर फोकस किया, ठीक है। If the distance of the object from the mirror is 18 centimeter, अगर ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है वो 18, 18 इसका मतलब क्या हो गया, देखिए जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है ना वो फोकस का डबल होता है, तो अगर फोकस 12 सेंटीमीटर पर होगा तो सेंटर ऑफ कर्वेचर 24 सेंटीमीटर पर होगा। अब 18 सेंटीमीटर जो है वो 12 और 24 के बीच में पड़ेगा, मतलब ऑब्जेक्ट कहीं यहां पर रखा हुआ है जिसकी हाइट कितनी दे रखी है, 3 सेंटीमीटर दे रखी है, ठीक है। इसको हालांकि लिखते नहीं है यहां पर, अभी छोड़ते हैं इसको। तो यहां पर क्या है, तो यहां पर ऑब्जेक्ट जो है वो 18 सेंटीमीटर दूर रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है वो 18 सेंटीमीटर है, ठीक है। अगला क्या है part, find the values of the following, distance of the image from the mirror, जो इमेज बन रही है वो कहां बनेगी और हाइट क्या होगी। चलिए इसको करते हैं सॉल्व। इसके लिए हम अपने कहां चलेंगे, इसके लिए हम अपने ब्लैक बोर्ड की तरफ चलेंगे। तो ये आ गया हमारा ब्लैक बोर्ड जो, तो यहां पर हमें क्या क्या बताया था। अच्छा एक चीज और आप देखिए, वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आप यहां ध्यान से देखिए, यहां पर क्या था, अच्छा यहां पर मिट गया वो चीज, चलिए कोई बात नहीं, तो फिर से बना लेते हैं उसको, उस डायग्राम को, उस डायग्राम की जरूरत थी वो वहां इरेज हो गया जैसे हम यहां स्विच करें। ये हमारा कंकेव मिरर है, ठीक है, this is our concave mirror. इस कंकेव मिरर का पोल ये, फोकस यहां पर, सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां पर, तो फोकस 12 सेंटीमीटर है, सेंटर ऑफ कर्वेचर 24 हो जाएगा। फिर दिया नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए फोकस के डबल डिस्टेंस पर होता है, और ऑब्जेक्ट कहीं यहां पर है बीच में 18 सेंटीमीटर पर, ठीक है। ये दूरी जो है ऑब्जेक्ट की वो 18 सेंटीमीटर है, ठीक है, ये 18 सेंटीमीटर की दूरी पर है। आपसे बोल रहा है कि इमेज की डिस्टेंस बताओ, तो हम यहां क्या करेंगे, हम यहां क्या कर सकते हैं, हम यहां mirror formula लगाएंगे। हम यहां क्या करेंगे, mirror formula लगाएंगे, अपना mirror formula लगाएंगे।
हम अपना यहाँ पर mirror formula लगाएंगे। तो mirror formula क्या कहता है, mirror formula क्या कहता है, mirror formula क्या होता है भाई? mirror formula होता है one by F is equals to one by V plus one by U होता है। अब बच्चे मिरर और lens formula में कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि सिर्फ एक ही डिफरेंस होता है। मिरर में यहाँ one by V plus one by U होता है, लेंस में one by V minus one by U होता है। तो यहां पर कंफ्यूज नहीं होने का, मिरर में प्लस होगा। focal length हम क्या रखेंगे, ट्वेल्व या माइनस ट्वेल्व? हम रखेंगे माइनस ट्वेल्व। क्यों रखेंगे? फोकस किस तरफ है, लेफ्ट साइड है। तो कार्टेशियन साइन कन्वेंशन अगर आपने पढ़ा है तो उसमें आपने पढ़ा होगा मिरर के लेफ्ट साइड जो भी डिस्टेंस होती है, मिरर से लेफ्ट साइड जो भी डिस्टेंस होती है वो निगेटिव, मिरर से राइट साइड जो भी डिस्टेंस होती है वो पॉजिटिव। ठीक है, हमें v निकालना है, हमें u नहीं पता, u भी लेफ्ट साइड है तो माइनस एटीन। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं। तो minus one by twelve is equals to one by v minus one by eighteen. Minus one by eighteen इधर आएगा तो प्लस वन बाई एटीन आएगा, साइन चेंज हो जाता है इक्वल टू के दूसरी साइड जाने पर। ठीक है, एलसीएम इसका आएगा आपका, एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम इसका आएगा फोर्टी एट। कितना आएगा, फोर्टी एट। ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट होता है और एटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट होता है, तो दोनों के टेबल में फोर्टी एट आता है, तो हम यहाँ फोर्टी एट एलसीएम लेंगे और यहाँ पर आ जाएगा। अच्छा थर्टी सिक्स भी हो सकता था ना, थर्टी सिक्स भी हो सकता था, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, कोई बात नहीं, ले लिया तो ले लिया। यहाँ एलसीएम आपका थर्टी सिक्स भी हो सकता था। एक सेकंड, एक सेकंड, एटीन के टेबल में फोर्टी एट थोड़ी आता है, गलत कर रहे हैं हम लोग, एलसीएम थर्टी सिक्स ही आएगा। ठीक है, इसका जो एलसीएम आएगा ना अभी गलत हो जाता, पूरा गलत हो जाता, एलसीएम नहीं निकाल पा रहे हैं, एलसीएम इसका थर्टी सिक्स आएगा। ठीक है, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स होता है और एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स होता है, अभी गलत हो जाता है ये क्वेश्चन। तो ये आता था minus one upon thirty six is equals to one by V. आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, आप क्या कर लीजिए, आप क्रॉस मल्टीप्लाई करा लीजिए ऐसे ऐसे, तो ये v जाएगा मल्टीप्लाई होगा माइनस वी हो जाएगा, minus v is equal thirty six या v is equals to minus thirty six centimetre. Minus का मतलब समझ रहे हो, माइनस का मतलब ये कि इमेज भी, जो इमेज ही बनेगी वो लेफ्ट साइड बनेगी। थर्टी सिक्स मतलब ट्वेंटी फोर से भी पीछे, थर्टी सिक्स का मतलब होता है ट्वेंटी फोर से भी पीछे, कहीं यहां पर ये आपकी इमेज बनेगी। अब कहोगे सर आपको कैसे पता इन्वर्टेड इमेज बनेगी, ठीक है, तो अभी दिखाता हूं मैं आपको कैसे इन्वर्टेड बनेगी। ये थर्टी सिक्स सेंटीमीटर ये हमारा इमेज हो गया। ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है ओ, ये इमेज है आई। ठीक है, अब देखते हैं हम, अब हमसे और क्या पूछा है, हाइट, हाइट पूछा है। तो हाइट देखिए, हाइट कैसे निकालते हैं, हाइट का फॉर्मूला होता है इमेज हाइट, देखिए मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है image height upon object height और क्या फिर वी बाई यू.
ठीक है, माइनस वी बाई यू. आप दोनों में से कोई भी लगा सकते हो, लेकिन हमें हाइट निकालना है तो हम इस इक्वेशन का यूज करेंगे। हम यहाँ यूज करेंगे H dash by H is equals to minus V by U. H dash हमें पता नहीं, एच हमें थ्री दिया हुआ था, ठीक है। वी कितना निकाला हमने, माइनस थर्टी सिक्स। यू कितना गिवन था, यू कितना गिवन था, माइनस एटीन। तो एक माइनस एक माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा सिंपली, और थर्टीन टू ज़ा थर्टी सिक्स होता है, तो क्या आएगा, H dash is equals to three यहाँ डिवाइड हो रहा है तो इधर आके माइनस टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये एच डैश आएगा, एच डैश आएगा माइनस सिक्स सेंटीमीटर। कितना आएगा, माइनस सिक्स सेंटीमीटर आएगा। इसीलिए देखो अब क्योंकि इमेज की हाइट निगेटिव आ रही है, निगेटिव हाइट का मतलब होता है इन्वर्टेड इमेज, निगेटिव हाइट का मतलब होता है इन्वर्टेड, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे हाइट भी हमसे निकल गई और हमने क्या निकाल लिया, हमने इमेज की डिस्टेंस भी निकाल ली, ठीक है। हमसे यही पूछा हुआ था और इस तरीके से आपको तीन नंबर आपका मिल जाएगा। अगला पार्ट क्या है, अगला जो और पार्ट है वो क्या है, define the power of a lens. The focal length of a lens is minus ten centimetre. पहले तो हमसे पावर की डेफिनेशन पूछा है। पावर ऑफ द लेंस क्या होता है, लेंस की एबिलिटी, लेंस की एबिलिटी क्या करने की, लाइट रेस को कन्वर्ज या डाइवर्ज करने की। अब जैसे आपका जो कन्वेक्स लेंस होता है वो कन्वर्जिंग लेंस होता है, जो भी रेस फॉल करेगी उसको एक पास मिलाने की कोशिश करेगा, तो हम कन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस कहते हैं। कनकेव लेंस की अगर हम बात करें तो कनकेव लेंस आपका डाइवर्जिंग लेंस होता है। डाइवर्जिंग मतलब जो भी लाइट उस पर फॉल करेगी उसको डाइवर्ज कर देगा, फैला देगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां बनाऊं आपके लिए, तो अगर मैं कनकेव लेंस बनाता हूं तो कनकेव लेंस ऐसा है कुछ, जितनी भी लाइट इस पर फॉल करेगी ये सभी लाइट रेस को एक पास मिलाने की कोशिश करेगा, कन्वर्ज करेगा एक पॉइंट पर, ठीक है। लेकिन वही अगर मैं कनकेव लेंस बनाऊं, कनकेव लेंस बनाऊं तो कनकेव लेंस पर जो भी लाइट फॉल करेगी ये लाइट, इस लाइट को वो क्या करेगा, वो डाइवर्ज कर देगा। क्या करेगा, डाइवर्ज कर देगा। क्या करेगा, डाइवर्ज कर, फैला देगा। तो ये कन्वर्जिंग लेंस है और ये डाइवर्जिंग लेंस है। तो पावर क्या हो गई लेंस की, अब लेंस का काम है कन्वर्ज या डाइवर्ज करने का, तो पावर का मतलब हो गया <coughs> कि उसकी एबिलिटी क्या है कन्वर्ज या डाइवर्ज करने की, मतलब कितना जल्दी लाइट रेस को कन्वर्ज कर पा रहा है या कितना जल्दी लाइट रेस को वो डाइवर्ज कर पा रहा है, ये उस लेंस की पावर होती है। तो पावर का फॉर्मूला होता है, सॉरी पावर की डेफिनेशन होती है the ability of lens to converge और diverge a beam of light falling on it. उसकी एबिलिटी क्या, कितना जल्दी वो लाइट को कन्वर्ज या डाइवर्ज कर पा रहा है, जितना जल्दी वो कन्वर्ज कर लेगा, जितना पहले वो कन्वर्ज कर लेगा या जितना ज्यादा वो डाइवर्ज कर लेगा, उसकी पावर उतनी ज्यादा होगी। तो पावर ऑफ द लेंस क्या होता है, the ability of a lens to converge और diverge a beam of light falling on it, ठीक है। अगले पार्ट की तरफ चलते हैं, अगले पार्ट की तरफ चलते हैं, अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। तो अगला पार्ट क्या है, the focal length of a lens is minus ten centimetre. एक लेंस है जिसका focal length minus ten centimetre है। Write the nature of the lens and find its focal length. हमें लेंस के नेचर बताना है और लेंस का क्या बताना है, लेंस का नेचर बताने के साथ साथ उसकी हमें पावर भी बतानी है, ठीक है। focal length दिया हुआ है, तो focal length क्या है, माइनस टेन सेंटीमीटर। अब आप मुझे ये बताओ कौन सा लेंस होता है जिसकी focal length निगेटिव होती है। इसके पहले वाले जो क्वेश्चंस हमने डिस्कस करे हैं वीडियोस में, उसमें मैंने आपको क्लियरली बताया है कि जब focal length निगेटिव है इसका मतलब लेंस कौन सा है, कनकेव लेंस है। कनकेव लेंस का focal length निगेटिव होता है, ठीक है, तो जब आप इसकी पावर कैलकुलेट करोगे तो पावर रखोगे वन बाय एफ। अच्छा, इस बात को ध्यान रखना, पावर कैलकुलेट कर, करते समय आप सीधे फोकस की वैल्यू टेन नहीं रख दोगे, आप पहले focal length को मीटर में कन्वर्ट करोगे। किसमें कन्वर्ट करोगे? मीटर में। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूं, मैं इसको मीटर में कन्वर्ट करता हूं। कैसे करूंगा? मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से डिवाइड कर देता हूं। ठीक है, ये हो गया मीटर में। तो one upon minus ten upon hundred, तो यहाँ पर देखिए वन अपॉन, तो ये अगर मैं इस डेसिमल को हटा, इस डिवाइड वाले साइन को हटाना चाहूंगा तो मैं लगाऊंगा मल्टीप्लाई और ये हो जाएगा रेसिप्रोकल। जो नीचे वाला फ्रैक्शन है वो रेसिप्रोकल हो जाएगा। जब मैं डिवीजन का साइन हटा के मल्टीप्लीकेशन का साइन लगाता हूं तो नीचे का जो फ्रैक्शन होता है वो रेसिप्रोकल हो जाता है। क्या हो जाता है? रेसिप्रोकल। तो ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा माइनस टेन डायोप्टर। पावर कितनी आ गई? माइनस टेन डायोप्टर। तो पावर भी निगेटिव आ रही, तो पावर भी निगेटिव आने का मतलब है कि लेंस कौन सा है? कनकेव लेंस, यानी कनकेव लेंस की पावर क्या होती है? निगेटिव होती है। तो नेचर पता चल गया लेंस का और पावर भी हमने निकाल ली। आगे क्या बोल रहा है? If an object is placed at a distance of 20 centimetre from this, from the optical centre of this lens, अगर इसी लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से कोई ऑब्जेक्ट है जो 20 सेंटीमीटर दूर रखा जाए, according to the new sign, uh, new Cartesian sign convention, what will be the sign on sign of magnification in this lens? तो इस लेंस में जो लेंस की वजह से जो इमेज बनेगी उसका मैग्निफिकेशन का साइन क्या होगा? तो मैग्निफिकेशन निकालने के लिए सबसे पहले आपको इमेज की डिस्टेंस निकालनी होगी, क्योंकि मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है? मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है v by u। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है? V by u होता है। तो अब पहले आपको मैग्निफिकेशन के लिए u तो आपको दिया हुआ है, 20 सेंटीमीटर दूर रखा हुआ है, v आपको निकालना पड़ेगा। इसके लिए आपको lens formula यूज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? lens formula यूज करना पड़ेगा। मैं यहीं सॉल्व कर देता हूं, ठीक है, ये सारी चीजों को मिटाता हूं यहां से। lens formula होता है one by F is equals to one by V minus one by U, ये होता है lens formula आपका। अब focal length आपका कितना दिया हुआ था? Minus ten centimetre. Focal length आपका माइनस टेन दिया हुआ है पहले से ही। ऑब्जेक्ट भी आप निगेटिव में रखोगे, ऑब्जेक्ट की भी जो वैल्यू आप निगेटिव रखोगे। क्यों निगेटिव रखोगे? क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा लेंस के लेफ्ट साइड रखा होगा। ऑब्जेक्ट कहां रखा होगा? लेंस के लेफ्ट साइड रखा होगा। तो लेफ्ट साइड जो भी चीजें रखी होती है उनकी डिस्टेंस निगेटिव में आती है। कहने का मतलब ये है, अगर ये मेरा लेंस है तो आप ऑब्जेक्ट यहां रखोगे ना, तो लेंस के लेफ्ट साइड आप रख रहे हो, तो लेफ्ट साइड जो भी डिस्टेंस होती है, लेफ्ट साइड की जो भी डिस्टेंस होती है वो निगेटिव होती है। लेफ्ट साइड की जो भी डिस्टेंस होती है वो निगेटिव हम लेते हैं। क्या लेते हैं? निगेटिव लेते हैं। तो यहां पर क्या हो जाएगा? यहां हो जाएगा minus one by ten is equals to one by V plus one by twenty. तो क्या बचेगा? वन बाय टेन, ये इक्वल टू के दूसरी तरफ आएगा तो ये plus one by twenty minus one by twenty हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे जब आप, तो एलसीएम ट्वेंटी आएगा, नो डाउट इसमें एलसीएम ट्वेंटी आएगा। ये हो जाएगा minus two minus one is equals to one by V, और वन बाय वी कितना आ जाएगा? <clears throat> Minus three upon twenty is equals to one by V. <coughs> V कितना हो जाएगा? वी हो जाएगा आपका माइनस ट्वेंटी बाई थ्री।
सेंटीमीटर, या फिर आपका वी हो जाएगा minus six point six six centimetre. ये आपका वी आ जाएगा, आपकी इमेज डिस्टेंस आ जाएगी। तो मैग्निफिकेशन आपसे पूछ रहा है, मैग्निफिकेशन आपसे पूछ रहा है, मैग्निफिकेशन का साइन आपसे पूछ रहा है। तो मैग्निफिकेशन का साइन निकालते हैं। मैग्निफिकेशन होता है वी बाई यू लेंस के लिए, तो वी बाई यू होता है ना, वी कितना माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स है और यू कितना है, यू आपका माइनस ट्वेंटी है। तो जीरो से जीरो कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो गया। सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स को आप वापस से ट्वेंटी बाई थ्री लिख लो, ज्यादा आसान होगा। Twenty by three upon twenty, तो ये क्या होगा, twenty upon three into twenty हो जाएगा और ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल आउट हो जाएगा, जो बचेगा वन बाय थ्री। ज्यादा आसानी से आपका मैग्निफिकेशन आ गया। अगर आप डेसिमल को सॉल्व करने में लग जाते, आप सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स को ट्वेंटी से डिवाइड करने में लग जाते तो थोड़ा मुश्किल होता, हालांकि हो जाता वो भी, लेकिन ये ज्यादा आसान लगता है मुझे। तो मैग्निफिकेशन आपका आ रहा है प्लस में, positive, positive one by three, positive one by three, तो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आ रही है। मैग्निफिकेशन क्या आ रही है, पॉजिटिव आ रही है। आपसे यही पूछ रहा था मैग्निफिकेशन का साइन बताओ, तो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आ रही है। लेकिन मैग्निफिकेशन निकालने के लिए भी तो आपको वी निकालना पड़ेगा, तो आपको ये पूरी कैलकुलेशन करके दिखानी पड़ेगी, ठीक है। आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चंस की एक्सप्लेनेशन समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।